अर्थशास्त्र में जब हम उत्पादन की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे सामने उत्पादन के बहुत से साधन या बहुत से पक्षकार जैसे उत्पादक, उपभोक्ता, इस तरह की चीज़ें हमारे सामने आती हैं। बात जब हम उपभोक्ताओं की करते हैं तो पिछले अध्यायों में हमने देखा कि किस प्रकार एक उपभोक्ता अपने आप को अधिकतम संतुष्टि देने के लिए संतुलन स्थापित करता है उपभोग का, यानी कि वो अपनी आवश्यकताओं को कुछ इस प्रकार से मेंटेन करता है, अपने खर्चों को कुछ इस प्रकार से समायोजित करता है कि उसकी जो एक निश्चित आय है उस निश्चित आय से वो अपनी अधिकतम आवश्यकताओं की पूर्ति कर सके। और अगर वो ऐसा कर पाने में सक्षम होता है, सफल होता है, तो जिस बिंदु पर वो ऐसा कर पाता है उसे हम कहते हैं उपभोक्ता संतुलन की अवस्था। तो ये तो बात थी उपभोक्ताओं के संतुलन की। अब अगर हम बात उत्पादक के संतुलन की करें तो यहाँ भी कुछ ऐसे ही धारणा देखने को मिलती है। क्या होता है कि जब एक उत्पादन उत्पादन की विभिन्न इकाइयों को या विभिन्न साधनों को समायोजित करता है, एक साथ उनको प्रयोग में लाता है और उत्पादन करना प्रारंभ करता है, तो उसका एक मुख्य उद्देश्य रहता है, एक तो वो सर्वोत्तम उत्पादन प्राप्त कर सके अपने इन सभी इकाइयों से, और दूसरी बात कि वो अधिकतम मौद्रिक लाभ प्राप्त कर सके। तो जिस बिंदु पर, जिस सीमा पर वो अपने इन लाभ को यानी कि मौद्रिक लाभ को प्राप्त कर लेता है, वहाँ पर वो जो उत्पादक होता है वो संतुष्ट हो जाता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि ये वो अवस्था होती है जब वो मौद्रिक लाभ प्राप्त करता है, अधिकतम मौद्रिक लाभ प्राप्त करता है, तो ये वो अवस्था होती है जहाँ पर वो उत्पादक संतुष्ट हो जाता है या कह सकते हैं कि संतुलन की अवस्था को प्राप्त कर लेता है। अब अगर हम उत्पादक संतुलन की बात करें तो हम यहाँ पर देखते हैं कि कीमत के निर्धारण और उत्पादन की मात्रा के निर्धारण दोनों ही अपने आप में अलग-अलग जो इकाइयाँ हैं और दोनों में साम्य स्थापित करना ही उत्पादक का एक मुख्य लक्ष्य होता है। तो उत्पादक संतुलन को और अच्छे से समझने के लिए आइए देखते हैं स्टोनियर एवं हेग की एक परिभाषा।
स्टोनियर एवं हेग के अनुसार एक फर्म उस समय संतुलन की अवस्था में होगी जबकि वह अधिकतम मौद्रिक लाभ अर्जित कर रही हो और उसका मौद्रिक लाभ उस समय अधिकतम हो सकता है जबकि इसकी सीमांत आय एम आर इसकी सीमांत लागत एम सी के बराबर हो जाएगी। तो आपने देखा कि स्टोनियर एवं हेग का भी यही मानना है कि फर्म में संतुलन की अवस्था एक उत्पादक के लिए वो अवस्था होती है जब वो सबसे ज़्यादा मौद्रिक लाभ प्राप्त करने लगता है। तो क्या है ये मौद्रिक लाभ और कौन सी है अवस्था जब वो मौद्रिक लाभ को प्राप्त करना शुरू करता है, आइए देखते हैं। एक फर्म या हम कह सकते हैं कि एक उत्पादक अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए अपने फर्म के उत्पादन को उस सीमा तक बढ़ाता है, वहाँ तक बढ़ाते रहता है जहाँ तक उसकी सीमांत लागत जो है वो सीमांत आय के बराबर नहीं हो जाती। सीमांत लागत यानी कि किसी जो हम जिन वस्तुओं का, जिन इकाइयों का प्रयोग हम उत्पादन में कर रहे हैं उनमें से सबसे अंतिम इकाई की लागत वो कहलाती है सीमांत लागत। और बात अगर हम सीमांत आय की करते हैं तो उसी अंतिम इकाई के विक्रय से जो हमको लाभ या आय जो हमको प्राप्त होता है वो सीमांत आय कहलाती है। तो इन दोनों जब बराबर हो जाते हैं यानी कि M R equal to M C हो जाता है, marginal revenue equal to marginal cost हो जाता है, तो ये वो अवस्था होती है जबकि एक उत्पादक पूरी तरीके से संतुलन की अवस्था को प्राप्त कर लेता है या कह सकते हैं कि वो पूरी तरह से संतुष्ट हो जाता है। अब ये जो स्टेनियर और हेग की परिभाषा हमने देखी तो उन्होंने अपनी परिभाषा में इस संतुलन की अवस्था को, उत्पादक द्वारा संतुलन की अवस्था को प्राप्त करने की कुछ शर्तें निर्धारित की। आइए देखते हैं वो कौन-कौन सी शर्तें हैं। तो पहली शर्त तो ये है कि जैसे कि हमने जाना कि अधिकतम मौद्रिक लाभ, यानी कि जहाँ पर उस बिंदु पर उसे संतुलन की अवस्था प्राप्त होगी जहाँ पर एक उत्पादन अधिकतम मौद्रिक लाभ यानी मुद्रा के रूप में वो लाभ सबसे ज्यादा प्राप्त करने लगता है। दूसरी अगर हम इसकी शर्त की बात करें तो जैसे हमने देखा कि marginal revenue M R equal to M C होना चाहिए, यानी कि marginal revenue equal to marginal cost, सीमांत आय हमको जो प्राप्त हुई वो सीमांत लागत के बराबर होनी चाहिए, ये इसकी दूसरी शर्त। तीसरी शर्त की अगर हम बात करें तो एक महत्वपूर्ण बिंदु निकल कर आता है जिसे हम आगे ग्राफ में भी देखेंगे कि यहाँ ये कहा गया है कि मार्जिनल रेवेन्यू जो है, मार्जिनल रेवेन्यू का वक्र फर्म की सीमांत लागत यानी मार्जिनल कॉस्ट का जो वक्र है उसको नीचे की ओर से काटे।
और उसके बाद ये जो कटाव बिंदु के बाद सीमांत लागत है, यानी कि मार्जिनल कॉस्ट का जो वक्र है वो सीमांत आय यानी कि एम आर वक्र के ऊपर रहे। तो कैसे प्राप्त होगी ये सारी दशाएँ और कहाँ पर उपभोक्ता संतुलन की अवस्था में होगा, इसे हम आगे ग्राफ के द्वारा देखेंगे। लेकिन फिलहाल हम देखते हैं कि जो उत्पादक के संतुलन की अवस्थाएँ होती हैं उन्हें किन दो दृष्टिकोणों के अंतर्गत अभिव्यक्त किया जा सकता है। फर्म में साम्य या संतुलन की अवस्था को ज्ञात करने के लिए यहाँ पर दो दृष्टिकोणों का प्रयोग किया जाएगा। पहला, कुल आय तथा कुल लागत दृष्टिकोण और दूसरा कुल सीमांत आय तथा सीमांत लागत दृष्टिकोण। पहले अगर हम बात करें कुल आय अथवा कुल लागत दृष्टिकोण की, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि फर्म को जो कुल आय हो रही है वो उसके कुल लागत के जो डिफरेंस है, दोनों के डिफरेंस जब हम निकालते हैं तो वहाँ पर हमको जो बिंदु प्राप्त होता है वहाँ पर फर्म संतुलन की अवस्था में होगी। इस दृष्टिकोण को हम एक सूत्र से और अधिक आसानी से समझ पाएंगे। हम ये कह सकते हैं कि N equal to T R minus T C, यानी कि अधिकतम लाभ बराबर कुल आय माइनस कुल लागत। तो ये जो N जो है वो अधिकतम मौद्रिक लाभ की अवस्था है, यानी कि ये वो बिंदु है जबकि किसी फर्म में कुल आय और कुल लागत का जो डिफरेंस है, जो अंतर है, वो सर्वाधिक होता है। इस बिंदु पर, यानी यही वो बिंदु है जहां पर एक उत्पादक साम्य की अवस्था, संतुलन की अवस्था या अधिकतम संतुष्टि की अवस्था को प्राप्त करता है। तो कैसे हम अधिकतम संतुष्टि की अवस्था को ज्ञात करते हैं, आइए ग्राफ के द्वारा इस कटान बिंदु को जहां पर साम्य की अवस्था प्राप्त होती है और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
कुल आय तथा कुल लागत दृष्टिकोण को रेखाचित्र की सहायता से प्रस्तुत करने के लिए हम यहाँ पर देखते हैं कि पूर्ण प्रतियोगिता की वह स्थिति यहाँ निर्मित होगी जहाँ पर वस्तु की कीमत उद्योग की मांग और पूर्ति द्वारा निर्धारित होती है। यहाँ हम उत्पादन की मात्रा को OX के द्वारा दर्शाएंगे और आगम तथा लागत को रेखा OY के द्वारा दर्शाया गया है। यहाँ पर इस फर्म की कुल आय जो कि एक सीधी रेखा TR के द्वारा प्रदर्शित की जा रही है और यह रेखा मूल बिंदु O पर 45 अंश के कोण पर खींची हुई है।
इस रेखा चित्र को देखने से यह स्पष्ट हो जाता है कि कुल आय की रेखा यानी कि टी आर मूल बिंदु से नीचे से ऊपर की ओर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि ये रेखा बता रही है कि जैसे जैसे फर्म में वस्तु की अधिक इकाइयां बेची जाएंगी वैसे वैसे फर्म की कुल आय भी बढ़ती जाएगी। अब अगर हम टीसी वक्र की बात करें, टीसी रेखा की बात करें, तो हम देखते हैं कि यहाँ पर टीसी फर्म की कुल लागत वक्र है। ये एक ऐसा वक्र है जो मूल बिंदु ओ से प्रारंभ न होकर एफ बिंदु से प्रारंभ होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर यदि फर्म का उत्पादन शून्य है तो ओ एफ फर्म की कुल स्थिर लागत टी एफ सी है और शून्य उत्पादन पर कुल स्थिर लागत ही फर्म की कुल स्थिर लागत कहलाएगी। इसलिए फर्म की कुल लागत जो है वो कुल लागत वक्र टी सी एफ बिंदु से प्रारंभ होती है, न कि ओ बिंदु से। यहाँ पर भी हम देखते हैं कि जैसे जैसे उत्पादन बढ़ता जाता है वैसे वैसे लागत भी बढ़ती जाती है। यानी प्रारंभिक अवस्था में जो कुल लागत टीसी घटते हुए दर से बढ़ती है और अंत में यह बढ़ते हुए दर से यानी स्पीड में बढ़ने लगती है। इसी प्रकार देखा जाए तो कुल लागत वक्र यानी कि टीसी वक्र कुल आय रेखा यानी टी आर को बी एवं टी दो बिंदुओं पर काटती है। यानी कि बी और टी दोनों ऐसे कटान बिंदु हैं जहां पर फर्म की कुल आय यानी टोटल रेवेन्यू और कुल लागत और यानी टोटल कॉस्ट एक दूसरे के बराबर है। तो हम ये कह सकते हैं कि बी और टी एक ऐसा कटान बिंदु है जिन दोनों के बीच में फर्म को लाभ प्राप्त हो रहा है और इससे यह भी स्पष्ट हो जा रहा है कि दोनों कटान बिंदु के बीच कुल आय रेखा यानी कि टी आर रेखा जो है उसकी कुल लागत वक्र यानी टी आर रेखा कुल लागत वक्र यानी टी सी से ठीक ऊपर है, जैसा कि हमने अभी पढ़ा था। यानी फर्म को M1 और M2 के बीच उत्पादन जो होगा वहां पर सबसे ज्यादा लाभ प्राप्त हो रहा है। अब यहाँ एक बात ये भी देखने को मिल रही है कि M1 और M2 उत्पादन के बीच किस उत्पादन मात्रा पर अधिकतम लाभ प्राप्त हो रहा है। अगर हमको ये जानना है तो इसके लिए हमको कुल लागत वक्र यानी कि टीसी में यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमने एक एल एल वन स्पर्श रेखा खींची हुई है जो कुल आय रेखा यानी टी आर के समानांतर है।
ये एल एल वन रेखा जो है वो कुल लागत वक्र यानी टी सी को एन बिंदु पर स्पर्श कर रही है। यहाँ हम देख सकते हैं कि एन बिंदु से एक लंब एन एम आधार रेखा ओ एक्स पर डाला गया है, जो कि आधार रेखा ओ एक्स में एम बिंदु पर आकर मिल जाती है। यानी कि यहाँ पर ओ एम उत्पादन की मात्रा ही फर्म के सामने या संतुलन की अवस्था होगी। या यह भी कहा जा सकता है कि ओ एम जो है वहाँ पर उत्पादन अगर वो उत्पादन अगर फर्म वहाँ पर करती है ओ एम अवस्था पर, तो उसे सर्वाधिक लाभ प्राप्त होगा। ओ एम वन और ओ एम टू उत्पादन पर फर्म का लाभ यहाँ पे हम देख रहे हैं कि शून्य है, जबकि ओ एम पर उत्पादन सबसे ज्यादा है। यानी हम ये कह सकते हैं कि ये जो ओ एम है यहाँ पर फर्म उत्पादन की मात्रा पर साम्य या संतुलन की अवस्था में है और उत्पादक जो है वो अधिकतम संतुष्टि की अवस्था में यहाँ पर देखा जाएगा।
तो आपने देखा कि किस प्रकार कुल लागत और कुल आगम की इस पूरी अवधारणा को हम ग्राफ द्वारा अभिव्यक्त कर सकते हैं और ग्राफ के द्वारा हम किस प्रकार उस कटान बिंदु को दर्शा सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं जहाँ पर जो उत्पादक है वो अधिकतम संतुष्टि की अवस्था को प्राप्त करता है। इसके बाद अब हम फर्म में संतुलन के दूसरे दृष्टिकोण यानी कि सीमांत आय तथा सीमांत लागत दृष्टिकोण पर बात करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि क्या है सीमांत आय। जैसे कि हमने जाना कि किसी वस्तु के जब हम का हम उत्पादन करते हैं तो अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए उत्पादक जो होता है वो उत्तरोत्तर इकाइयों की वृद्धि करता जाता है, जैसे कि हमने पिछले अध्यायों में देखा। तो जब वस्तु की अंतिम इकाई, जब साधन की अंतिम इकाई का प्रयोग वो अपने उत्पादन में करता है तो वहाँ पर उस वस्तु के विक्रय से उसको जो लाभ प्राप्त होता है वो सीमांत आय कहलाती है। और बात अगर हम सीमांत लागत की करें तो जैसे कि हमने जाना कि अधिकतम लाभ की प्राप्ति के लिए जो उत्पादक है वो उत्पादन के साधनों की इकाइयों में लगातार वृद्धि करते जाता है, तो अंतिम इकाई व अंतिम इकाई जहाँ पर, जहाँ तक वो अपने उत्पादन को ले जाकर सीमित कर देता है, उसकी जो लागत आती है, उस अंतिम इकाई की जो लागत आती है वो सीमांत लागत कहलाती है। तो ये जो दूसरा दृष्टिकोण है सीमांत लागत एवं सीमांत आय दृष्टिकोण, इसे को आइए देखते हैं कि स्टोनियर एवं हेग ने किस प्रकार परिभाषित किया है।
सीमांत आय या सीमांत लागत दृष्टिकोण को स्टोनियर एवं हेग ने इस प्रकार प्रस्तुत किया है।
एक फर्म उस समय संतुलन की अवस्था में होती है जब वह अधिकतम मौद्रिक लाभ प्राप्त करती है। फर्म को उस समय अधिकतम मौद्रिक लाभ प्राप्त होता है जबकि उसकी सीमांत आय एवं सीमांत लागत एक दूसरे के बराबर होते हैं।
तो आपने देखा कि स्टोनियर एवं हेग भी मानते हैं कि वास्तव में अधिकतम संतुलन की अवस्था उस कंडीशन में उस बिंदु पर प्राप्त होगी जबकि मार्जिनल कॉस्ट जो है वो मार्जिनल रेवेन्यू के इक्वल हो जाए, यानी कि दोनों ही चीज़ें एक दूसरे के बराबर हो जाए। तो कैसे ये दोनों चीज़ें एक दूसरे के बराबर हो जाती है और कौन सा वो बिंदु है जहाँ पर एक उत्पादक अधिकतम संतुष्टि की अवस्था को प्राप्त करता है? आइए एक ग्राफ के द्वारा इसे और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करें।
उत्पादक संतुलन के सीमांत आय एवं सीमांत लागत दृष्टिकोण को प्रस्तुत करने के लिए यहाँ पर जिस ग्राफ का निर्माण किया गया है उसमें रेखा OX पर उत्पादन की मात्रा एवं रेखा OY पर सीमांत आय या सीमांत लागत को प्रस्तुत किया गया है। यहाँ हम देखते हैं कि यहाँ पर भी पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति को स्वीकार किया जाएगा और यह माना जाएगा कि पूर्ण प्रतियोगिता में क्योंकि वस्तु की कीमत सदैव एक समान होती है, यानी कि एक स्थिर कीमत पर फर्म जितना चाहे उतनी वस्तुओं की बिक्री कर सकता है। यहाँ फर्म की औसत आय यानी कि ए आर एवरेज रेवेन्यू जो लाइन है वो एक ओ एक्स के समानांतर रेखा है। पूर्ण प्रतियोगिता में जब फर्म वस्तु की कीमत में बिना किसी परिवर्तन को किए जितनी चाहे उतनी मात्रा की बिक्री कर सकता है, यानी ये कहा जा सकता है कि फर्म की सीमांत आय यानी मार्जिनल रेवेन्यू उसकी औसत आय यानी एवरेज रेवेन्यू में ही सम्मिलित होती है। इसके परिणाम स्वरूप हम ये कह सकते हैं कि औसत आय और सीमांत आय दोनों की एक ही रेखा होती है। आइए इस पूरे ग्राफ को एक टेबल की सहायता से और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर अगर हम एक टेबल में वस्तु के उत्पादन की मात्रा, मार्जिनल कॉस्ट और मार्जिनल रेवेन्यू को लेते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि चूंकि मार्जिनल रेवेन्यू यानी आय जो है वो प्रत्येक स्थिति में समान रहती है, इस कंडीशन में जब हम पहली वस्तु का उत्पादन करते हैं तो मार्जिनल रेवेन्यू सिक्स और मार्जिनल कॉस्ट सेवन है। दूसरी अवस्था में जब हम एक वस्तु का उत्पादन करते हैं तो मार्जिनल रेवेन्यू सिक्स और मार्जिनल कॉस्ट सिक्स होती है। तीसरी अवस्था में जब हम दो वस्तुओं का निर्माण करते हैं तो मार्जिनल रेवेन्यू सिक्स लेकिन मार्जिनल कॉस्ट जो है वो फाइव होती है।
जब हम तीन वस्तुओं का उत्पादन करते हैं तो हम देखते हैं कि मार्जिनल रेवेन्यू सिक्स और मार्जिनल कॉस्ट फोर है। जब हम चार इकाई का उत्पादन करते हैं तो हम देखते हैं कि मार्जिनल रेवेन्यू सिक्स और मार्जिनल कॉस्ट सिक्स है। जब हम पाँच इकाई का उत्पादन करते हैं तो हम देखते हैं कि मार्जिनल रेवेन्यू सिक्स और मार्जिनल कॉस्ट सेवन हो जाती है। और जब हम छह इकाई का उत्पादन करते हैं तो हम देखते हैं कि मार्जिनल रेवेन्यू सिक्स और मार्जिनल कॉस्ट एट हो जाती है। इस सारणी के आधार पर जब हम ग्राफ का निर्माण करते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ पर हमने ओ एक्स अक्ष पर उत्पादन की मात्रा और ओ वाई अक्ष पर हमने मार्जिनल कॉस्ट और मार्जिनल रेवेन्यू को अंकित किया हुआ है। यहाँ पर टेबल के अकॉर्डिंग जब हम मार्जिनल रेवेन्यू की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि शून्य जब इकाइयों का उत्पादन किया गया तो मार्जिनल रेवेन्यू छह था। पहली इकाई के उत्पादन पर, एक इकाई के उत्पादन पर भी छह, दो इकाई के उत्पादन पर भी छह, तीन इकाई के उत्पादन पर भी छह, चार इकाई के उत्पादन पर भी छह, पाँच इकाई के उत्पादन पर भी छह और सात इकाई के उत्पादन पर भी वो छह ही रहता है। तो यहाँ पर हमको ओ एक्स के समानांतर ये रेखा एम आर प्राप्त हो जाती है। दूसरा, जब हम मार्जिनल कॉस्ट की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि शून्य इकाई के उत्पादन पर ये मार्जिनल कॉस्ट जो है वो सेवन आती है। एक इकाई के उत्पादन पर छह, दो इकाई के उत्पादन पर पाँच, तीन इकाई के उत्पादन पर चार, चार इकाई के उत्पादन पर छह, पाँच इकाई के उत्पादन पर सात और छह इकाई के उत्पादन पर आठ, ये हमको मार्जिनल कॉस्ट प्राप्त होती है। जिसके आधार पर हम जिस एम सी कर्व का निर्माण करते हैं तो हम देखते हैं कि किस प्रकार ये एक यू शेप की आकृति हमको प्राप्त हो जाती है। यहाँ पर हमको एम आर वक्र को काटता हुआ दो कटान बिंदु ए और बी प्राप्त हो जाता है। यानी एम सी वक्र फर्म की सीमांत लागत वक्र है तो यहाँ पर एम सी वक्र फर्म की सीमांत आय रेखा एम आर वक्र को ए बी दो कटान बिंदुओं पर काटती है और ए एवं बी दोनों ऐसे कटान बिंदु हैं जिन दोनों बिंदुओं पर फर्म की सीमांत आय यानी मार्जिनल रेवेन्यू और सीमांत लागत यानी मार्जिनल कॉस्ट एक दूसरे के बराबर है। यही वो कटान बिंदु है जहाँ पर फर्म को कोई लाभ प्राप्त नहीं हो रहा है, लेकिन इन दोनों कटान बिंदुओं के बीच फर्म को लाभ प्राप्त हो रहा है। अगर हम इनके बीच की बात करें तो यहाँ पर फर्म को, जो हम यहाँ पर इस अवस्था को देख रहे हैं, यहाँ फर्म को लाभ प्राप्त हो रहा है।
अब एक महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ ये उठता है कि इन दोनों कटान बिंदुओं यानी कि ए और बी में से ऐसा कौन सा बिंदु है जिसे हम फर्म की साम्य की अवस्था का बिंदु कहते हैं। तो जैसे कि पहले भी हमने स्टेनियर एवं हेग के परिभाषाओं में देखा कि यहाँ पर एक शर्त ये लागू होनी चाहिए कि सीमांत आय जो है वो सीमांत लागत के बराबर हो, और दूसरा कि, अ, एम सी वक्र एम आर रेखा को नीचे से काटे और कटान बिंदु के बाद वो ऊपर रहे। तो यहाँ पर इस रेखा चित्र में हम देखते हैं कि ए और बी दोनों कटान बिंदु, दोनों कटान बिंदुओं पर फर्म की सीमांत आय और फर्म की सीमांत लागत बराबर है। यानी पहली शर्त तो इस बिंदु पर पूरी हो जाती है, लेकिन जो दूसरी शर्त है वो बी बिंदु पर पूरी हो रही है, यानी कि एम सी वक्र फर्म की एम आर वक्र से नीचे है, लेकिन बी बिंदु पर एम सी वक्र एम आर फर्म की रेखा के ऊपर है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बी बिंदु पर फर्म के संतुलन की दोनों शर्तें पूरी हो रही है। यानी क्योंकि बी बिंदु पर दोनों शर्तें पूरी हो रही हैं तो हम कह सकते हैं कि बी बिंदु साम्य की अवस्था है या वो अवस्था है जहाँ फर्म अधिकतम लाभ प्राप्त कर रही है और यहाँ पर उत्पादक संतुष्टि की अवस्था को प्राप्त कर रहा है। यानी बी बिंदु पर ओ एम वन मात्रा उत्पादित करके वो सबसे ज्यादा लाभ प्राप्त कर सकेगा। अब क्योंकि औसत आय रेखा यानी ए आर को फर्म की मांग रेखा, कीमत रेखा या बिक्री रेखा भी हम कह सकते हैं, यानी ये कहा जा सकता है कि ए आर रेखा फर्म की कीमत रेखा है। ओ एम वन उत्पादन पर फर्म की प्रति इकाई कीमत बी एम वन या ओ पी के बराबर होगी। यानी यहाँ पर उद्योग द्वारा वो कीमत निर्धारित होगी जिस पर एक उत्पादक अधिकतम संतुष्टि या अधिकतम मौद्रिक लाभ प्राप्त कर पाएगा।
आपने देखा कि किस प्रकार सीमांत आय और सीमांत लागत को लेकर वक्र का निर्माण किया गया। इस पूरे वक्र को समझने के लिए देखा जाए तो यहाँ पर दो बातें जो निकल कर आती हैं उन्हें हम और अधिक अच्छे से स्पष्ट कर सकते हैं। एक तो ये कि सीमांत आय और सीमांत आय, अ, लागत जो है वो बराबर थी और उस बिंदु पर ये माना गया कि अधिकतम संतुष्टि की अवस्था उत्पादक को प्राप्त हुई। दूसरी एक बात ये भी है कि यहाँ पर जो फर्म की सीमांत लागत यानी एम सी जो कर्व था वो फर्म की सीमांत आय यानी कि एम आर वक्र के ठीक नीचे, ठीक नीचे से, अ, कटा है, वो कटान बिंदु जो है वो ठीक नीचे वहां पर प्राप्त हुआ है। और हम दूसरी बात हमने ये भी देखी कि, अ, इस कटान बिंदु के बाद वो जो सीमांत आय वक्र है वो उसके ठीक ऊपर पर प्राप्त होता है। तो इस, अ, पूरे ग्राफ में और इस, अ, दोनों ही दृष्टिकोण में हमने देखा कि किस प्रकार एक उत्पादक जो उसका मुख्य ध्येय है उसको वो निश्चित करता है। मुख्य ध्येय यानी कि अधिकतम मौद्रिक लाभ प्राप्त करने का प्रयास करता है और इस अधिकतम मौद्रिक लाभ प्राप्त करने के लिए वो कई फैक्टर एक साथ लेकर चलता है। कभी वो देखता है कि कुल लागत कितनी आई और कभी सीमांत लागत पर फोकस करता है, कभी देखता है कि कुल आय कितनी आई या फिर वो सीमांत आय पर फोकस करता है। तो ये सारे फैक्टर कुछ ऐसे ये दृष्टिकोण है जिनको मिलाकर वो अपना एक लाभ का हिस्सा निश्चित करता है और हमेशा वो प्रयत्नशील रहता है कि किस प्रकार वो सीमित जो है साधनों को लगाकर अधिकतम लाभ प्राप्त कर सके और उपभोक्ता को भी संतुष्टि प्रदान कर सके और उत्पादक संतुलन या फर्म के साम्य की अवस्था को वो प्राप्त कर सके।